Hey this is fitsan। तो कैसे आप सब लोग आगे फिर से एक बब्बाल से वीडियो लेके आज बात करेंगे गाइस PLANK की। PLANK ek aisa exercise है जिससे आपका सिर्फ ऑब्लिक और ABS ही नहीं, पूरा बॉडी का exercise होता है। काफ़ी लोग नहीं जानते होंगे, लेकिन आज PLANK का वेरिएशन चेंज कर करके काफ़ी कुछ शरीर का चेंज कर देंगे। यानी जिसका पोस्चर ख़राब है, झुके हुए चलते हैं, उनका पोस्चर ठीक हो जाएगा। रीढ़ की हड्डी में पेन रहता है वो ठीक हो जाएगा, बैक में पेन हो जाता है वो ठीक होगा। PLANK से ओवरऑल बॉडी का Exercise होता है। तो आज वही करेंगे, तीन से चार वेरिएशन चेंज करेंगे PLANK का। तो वीडियो में बने रहिए क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। और नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, जल्दी से जल्दी हज़ार सब्सक्राइब कराइए गाइस, और गजब का वीडियो लाएंगे। ओके, तो चलते हैं अपने वीडियो पे। तो गाइस फर्स्ट Exercise करेंगे PLANK का। वो सिंपल काफ़ी लोग करते होंगे अपने कोर के लिए, ABS के लिए, सब जानते हैं, वो करते हैं स्टार्ट। देखिए सबसे पहला होता है जो आपने फोर आर्म को यहाँ पे रखते हैं ऐसे, ये काफ़ी लोग करते हैं ओवरऑल सभी लोग, जिसमें आपका पोस्चर पूरा सीधे रहता है, आपका बैक पूरा टाइट रहेगा, जिससे आपका इसमें दो फायदा है, जिसमें आपका ऑब्लिक और ABS तो बनते ही हैं, आपका बैक पेन जो है आपका ओवरऑल पोस्चर ठीक हो जाता है। इसको आप तीस से चालीस सेकेंड कर सकते हैं, आपके पास क्षमता है तो आप इसे बढ़ा भी सकते हैं। आप शुरू शुरू में जितना हो रहा है दस से बीस सेकेंड उतना ही करिए, लेकिन उसके बाद आपको तीन सेट करना है। ओके, इससे आपका ऐसे करने से आपका ऑब्लिक ज़्यादा से ज़्यादा उभरेगा। आप इसे डेली एक से दो मिनट ट्राई करिएगा इस पोस्चर को। ओके, तो अगले पोस्चर के लिए चलेंगे जो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। ओके, तो गाइस चलेंगे अपने नेक्स्ट Exercise के लिए। नेक्स्ट Exercise में मारेंगे अपना side to side plank. Okay, इसमें थोड़ा आप वेरिएशन चेंज कर सकते हो। आप जैसे आप अपने फोर आर्म को ऐसे रखना है अपने शोल्डर को लेवल में। ओके, और एक जो पैर है दूसरे पैर के ऊपर रहेगा। ओके, और हाथ, हाथ आपका ऐसे रहेगा। ओके, इसका, इसके आपका ये जो भार है पूरा अपने रहेगा ऑब्लिक पे, एक्स्ट्रा क्रंचेस पे आपका जल्दी से जल्दी एक्स्ट्रा क्रंचेस दिखेगा। ओके, आपका इससे आपका ग्लूट भी ट्रेंड होता है, आपका Soldier भी। ओके, तो आप इससे पहले एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा लेवल पे हो तो आप एक और इसमें वेरिएशन ला सकते हो, आप ऐसे कर सकते हो। ओके, आप नहीं तो बिगिनर हो तो आप सिर्फ ऐसे कर सकते हो। ओके, इसके, इससे आपका जल्दी से जल्दी आपका बैक जो पेन है उससे भी आप छुटकारा पा सकते हो और आपका एक्स्ट्रा ऑब्लिक जो होता है वो भी पा सकते हो। इसको भी आप 10 से 20 सेकेंड कर सकते हो, आपके पास क्षमता है तो इसे बढ़ा भी सकते हो। ओके, तो चलेंगे अपने नेक्स्ट Exercise के लिए। तो गाइस चलेंगे अपने नेक्स्ट Exercise के लिए, वो होगा जैक, यानी जंपिंग जैक। जैसे आप ऐसे ऐसे करते हो, ऐसे आपको plank में करना है। ओके, जिससे आपका जो होता है ग्लूट वो आपका पूरा एकदम शेप में आ जाएगा। देखते होंगे पूरा जिसका गुद्दे से पूरा चर्बी भरा रहता है वो अपना साइज में चले आता है। ओके, आपका इसमें कोर भी मसल ट्रेंड होगा। ओके, तो इसके लिए आपको ऐसे करना है। देखिए आपको ऐसे साइड से दिखाते हैं, आपको फोर आर्म पे आ जाना है। ओके, उसके बाद आपको जंप करके जैक करना है। ओके, इससे आपका ग्लूट रेडी होगा, आपका कोर भी टाइट होगा, आपका पोस्चर पूरा सीधे होगा। ओके, उसके बाद आपको जंप करके ऐसे करना होगा। इससे आपका जो होता है लोअर Abs एंड क्रंचेस भी रेडी होता है। ओके, ये तो मेरा तीसरा Exercise. चलेंगे अपने नेक्स्ट Exercise के लिए। ओके, तो आते हैं अपने नेक्स्ट Exercise के लिए। नेक्स्ट Exercise होगा वो होगा plank walkdown. तो वॉक डाउन में पूरे अपने बॉडी को जैसे खड़े से करेंगे, इसमें आपको खड़ा होना पड़ेगा पूरा पोस्चर में आपको वॉक डाउन करना है। ऐसे आपको ऐसे झुकना है और ऐसे करना है। ओके, और आपको ऐसे आना है, फिर आपको ऐसे ही आपको खड़ा होना है। ये आपको 10 से 12 रेपिटेशन करना है और 3 सेट करना है। ओके, इससे आपका पूरा बॉडी का Abs रेडी हो जाएगा, आपका जो बैक पेन है वो भी दूर हो जाएगा। ओके, इसको आप 10 से 12 रिपीटेशन 3 सेट करके देखिए और डेली 1 से 2 मिनट करिए, आपका बॉडी का पूरा शकल ही चेंज हो जाएगा। ओके, तो चलेंगे अपने नेक्स्ट Exercise के लिए। तो गाइस चलेंगे अपने नेक्स्ट Exercise के लिए। नेक्स्ट Exercise होगा वो होगा Arm lift plank. इसमें आप सिंपल plank plank पोस्चर में आएंगे जैसे आप शुरू में किए। ओके, ऐसे ऐसे आना है, उसके बाद आपको ऊपर उठना है ऐसे। ओके, जिससे आपका Triceps भी ट्रेंड होता है। ओके, और आपका कोर एंड Abs तो ट्रेंड होता ही है। ओके, ऐसे करना है। बहुत बढ़िया Exercise है, पावरफुल है। ओके, इसे घर पे ट्राई करिए। बिना equipment के plank से आप ओवरऑल बॉडी को रेडी कर सकते हो। ओके, ये भी आपको 10 से 12 रिपीटेशन तीन सेट करना है। ओके, चलेंगे अपने लास्ट Exercise के लिए। तो गाइस चलेंगे अपने नेक्स्ट Exercise, जो आज का लास्ट लास्ट Exercise होगा वो होगा Scaripion plank. ये इतना पावरफुल Exercise है जिससे आपका इतना फास्ट कोर रेडी होगा और बैक पेन दूर होगा, आप बता नहीं सकते। तो इसको परफॉर्म कैसे करना है चलिए वो करके दिखाते हैं। देखिए इसमें आपको सिंपल इसी पोस्चर में आना है, plank पोस्चर में। ओके, ऐसे पूरा रेडी होना है, पूरा सीधा। ओके, उसके बाद जो आपका एक पैर है वो आपके पीछे पे फर्श पे सटाना है। ओके, एक सेकेंड दो सेकेंड होल्ड करना है, फिर इसी पोस्चर में। ओके, फिर इसी तरह अपने दूसरे पैर को ऐसे फर्श पे सटाना है, होल्ड करना है, फिर इसी पोस्चर में। ओके, फिर ऐसे ही और नॉर्मल ब्रिंग आउट करते रहना है। ओके, इससे आपका जो ऑब्लिक है वो सबसे फास्ट रेडी होगा। ओके, इसको भी आप 10 से 12 रिपीटेशन तीन सेट कर सकते हैं। ओके, तो गाइस कैसा लगा वीडियो? तो वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त है, आप इसे घर पे करिए। ये ऐसा Exercise है आप बिना equipment के पूरा plank करके पूरा ओवरऑल बॉडी को पूरा सही कर सकते हो। अपने बहुत सारे पैंट को भी दर्द कर, जो दर्द करता है बैक में बैठने से पोस्चर ख़राब हो जाता है, वो सारी चीज़ ठीक हो जाएगा। ओके, तो इसे आप घर पे डेली एक से दो मिनट ट्राई करिए और अपना पूरा पेन को दूर कर, कर लीजिए, पूरा पोस्चर चेंज कर लीजिए। आप घर बैठे इसे ऑब्लिक पा सकते हो। ओके, तो इसको ट्राई करिए और वीडियो अच्छा लगा तो थम्स अप बटन ऑन कर दीजिए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट Exercise में।